स्वागत है दोस्तों आप सभी का आपके अपने YouTube channel exam-para पर। मैं फार्मासिस्ट रॉबिन सिंह एक बार फिर से हाजिर हूं आप सभी के लिए। जो सीजीएचएस वाला हम लोग कर रहे थे सेट पेपर 2013 का, उसी का ये थर्ड पार्ट है और इसको मैंने हेडिंग दे रखी थी फार्मासिस्ट एग्जाम पेपर के नाम से। चूँकि इसका मुझे जो सेट पेपर का नाम था वो याद नहीं आ रहा था कहाँ पे ये किस एग्ज़ाम में आया था, तो ये सीजीएचएस का पेपर है, है ना, सीजीएचएस का पेपर है। सीजीएचएस का मतलब एक तरीके से क्या, अभी इसी जो सीजीएचएस के पेपर पहले होते थे, अब इसको शायद एसएससी आपका करवाने लगा है, ठीक है ना। तो ये वही सीजीएचएस के पेपर हैं, 2013 का पेपर है। तो देखते हैं हम लोग आज का अपना सेशन। देखिए क्या कह रहा है हमारा पहला क्वेश्चन, कह रहा है deficiency of what causes rickets. Rickets किसकी डिफिशियंसी से हो जाता है, किसकी कमी से होता है? तो आप सभी जानते हैं विटामिन डी, ठीक ना, कैल्सीफेरॉल विटामिन डी की कमी से हो जाता है रिकेट्स। ये दो तरीके का होता है विटामिन डी, एक होता है एर्गो कैल्सीफेरॉल, एक होता है एक होता है एर्गो कैल्सीफेरॉल और एक होता है हमारा एक कोली कैल्सीफेरॉल। दूसरा कौन सा होता है हमारा कोली कैल्सीफेरॉल। तो एर्गो कैल्सीफेरॉल और कोली कैल्सीफेरॉल, ठीक है ना, कोली कैल्सीफेरॉल और एर्गो कैल्सीफेरॉल, ये दो तरीके के होते हैं जाकर के हमारे कैल्सीफेरॉल विटामिन डी। फिर अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे जाकर 52 नंबर ऑफ क्वेश्चन। देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है is a psychiatric disease. Psychiatric disease कौन सी है, ठीक है, ब्रेन या आप थॉट्स की डिसीज़ कौन सी है, तो आप बताएंगे जाकर के schizophrenia. Schizophrenia is a psychiatric disease. फिर हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। देखिए हमारा अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है जाकर के, कह रहा है drug is most likely to be used by a cardiologist. कह रहा है drug most likely to be used by a cardiologist. Cardiologist के द्वारा इस्तेमाल की जाने वाली ड्रग कौन सी है, मतलब आप समझ रहे हैं ना, drug is most likely, drug जो सबसे ज़्यादा, ठीक है ना, प्रिस्क्राइब की जाती है कार्डियोलॉजिस्ट के द्वारा, लाइकली टू बी यूज्ड या यूज़ की जाती है कार्डियोलॉजिस्ट, कौन सी ड्रग सबसे ज़्यादा यूज़ करते हैं, तो आप बताएंगे जाकर के streptokinase. Streptokinase is most likely to be used by a cardiologist. यहाँ पे स्ट्रेप्टोकाइनेज के कई सारे क्वेश्चन बनते हैं, तो इस क्वेश्चन को आप याद रखेंगे जाकर के, स्ट्रेप्टोकाइनेज के बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं तो इसको जरूर याद रखेंगे। फिर अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे, क्या, क्या कह रहा है, कह रहा है drug can not be given as IV bolus sort. Bolus का मतलब होता है जाकर के जिसको हम लोग थोड़ा सा बल्क फॉर्म में दे पाएँ, ठीक है ना, और आईवी का मतलब इंट्रावेनस, इंट्रावेनस बोलस के फॉर्म में नहीं दे सकते हैं। कौन सा, कौन सी ड्रग्स ऐसी है जिसको नहीं दे सकते हैं, तो आप बताएंगे जाकर के के सी एल पोटेशियम क्लोराइड को हम लोग बोलस के फॉर्म में नहीं दे सकते हैं। बोलस का मतलब एक तरीके से जैसे आप लोग आईवी फ्लूइड्स की बॉटल्स देखते हैं, 500 एम एल की बॉटल होती है, 100 एम एल की बॉटल होती है, तो जब हम इंजेक्शन के फॉर्म में, अ, लंबा अमाउंट दें, लंबा वॉल्यूम दें जा करके, ठीक है ना, तो उसको कहते हैं बोलस। तो यही कह रहा है कि कौन सी मेडिसिन है जो बोलस फॉर्म में नहीं दी जा सकती है, तो पोटेशियम क्लोराइड को बोलस के फॉर्म में नहीं दे सकते, आईवी बोलस के फॉर्म में, ठीक है ना। फिर, अ, और देखिए यहाँ पे क्या क्या दे सकते हैं, लिखा भी है, डेक्सट्रोज को दे सकते हैं, इंसुलिन को आईवी बोलस, बोलस फॉर्म के दे, फॉर्म के रूप में दे सकते हैं। और एडिनोसिन, तो ये एडिनोसिन, इंसुलिन और डेक्सट्रोज, डेक्सट्रोज, इंसुलिन और एडिनोसिन तीनों को हम लोग बोलस, आईवी बोलस फॉर्म में दे सकते हैं, लेकिन पोटेशियम क्लोराइड को नहीं दे सकते हैं। डेक्सट्रोज दे सकते हैं, देखिए आप लंबी लंबी बॉटल्स, बड़ी बड़ी बॉटल्स डेक्सट्रोज की चला दी जाती हैं। इंसुलिन को भी बोलस के फॉर्म में दे सकते हैं और एडिनोसिन को भी दे सकते हैं। फिर अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे जाकर के, देखिए 55 नंबर ऑफ क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है following effect is mediated by histamine type two receptor. कह रहा है कौन सा इफेक्ट जो है हिस्टामिन टाइप टू रिसेप्टर के माध्यम से होता है, तो आप बताएंगे जाकर के gastric acid secretion. Gastric acid जो सिक्रीशन होता है जीआईटी में जो गैस्ट्रिक एसिड सिक्रीशन होता है ये type two histamine type two receptor से की वजह से सिक्रीट आउट होता है। तो हिस्टामिन टाइप टू रिसेप्टर की वजह से गैस्ट्रिक एसिड का सिक्रीशन होता है। फिर अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे, 56 नंबर ऑफ क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है कि which material is predominantly used in the sphygmomanometer. कह रहा है इनमें से कौन सा मटेरियल जो है इस्तेमाल होता है स्फैग्मोमैनोमीटर में। स्फैग्मोमैनोमीटर में, स्फैग्मोमैनोमीटर का मतलब समझ रहे हैं, बीपी इंस्ट्रूमेंट की बात हो रही है, कोई मतलब कोई बहुत विदेश से आई हुई चीज़ नहीं है, इसको आप बीपी का इंस्ट्रूमेंट कहते हैं। जो मैनुअल इंस्ट्रूमेंट होता है बीपी का, उसी को हम लोग कहते हैं एक तरीके से स्फैग्मोमैनोमीटर, ठीक है ना। अब तो इलेक्ट्रॉनिक भी आने लगे हैं, तो इलेक्ट्रॉनिक को तो आप सीधे सीधे जो भी मना है वो बोल दो, ठीक है ना। होता वो भी स्फैग्मोमैनोमीटर, लेकिन स्फैग्मोमैनोमीटर वो होता है जा करके जिसमें आपको पारे की, जहाँ पारे की रिक्वायरमेंट होती है अगर सही से देखा जाए तो, ठीक है। जो मैनुअल वाला होता है उसी को हम लोग बोलते हैं स्फैग्मोमैनोमीटर, क्योंकि स्फैग्मोमैनोमीटर का मतलब जहाँ पारा हो, एक कफ हो बांधने वाला, एक पाइप हो, ठीक है, एक एयर प्रेशर रिलीजर हो, तो ये सब चीज़ें जब कंबाइंड हो जाती हैं तो इसको क्या कहते हैं, स्फैग्मोमैनोमीटर बोल देते हैं बीपी इंस्ट्रूमेंट को, ठीक है ना। अभी इलेक्ट्रॉनिक वाले में क्या है, पारे का इस्तेमाल तो होता नहीं है, ठीक है, तो उसको हम लोग इलेक्ट्रॉनिक वाले को भी बोल सकते हैं, अदरवाइज मेनली ये वर्ड इस्तेमाल होता है जो मैनुअल पारे वाला होता है हमारा, ठीक है ना, इलेक्ट्रॉनिक वाले के नहीं। मरकरी कह रहा है which material is predominantly used in the sphygmomanometer, तो मरकरी का इस्तेमाल होता है, पारे का इस्तेमाल होता है। फिर अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे, कह रहा है glycolysis result in conversion of glucose to, कह रहा है ग्लाइकोलिसिस है, ग्लाइकोलिसिस रिजल्ट क्या होता है, conversion of glucose to in which, तो ग्लूकोज किस में कन्वर्ट हो जाए, ग्लूकोज किस में कन्वर्ट हो जाए जब हम, जो हम इस रिएक्शन को क्या कहते हैं, ग्लाइकोलिसिस, इस रिएक्शन को ग्लाइकोलिसिस कब कहेंगे, जब ग्लूकोज किस में कन्वर्ट हो जाए, तो आप बताएंगे जब ग्लाइको, ग्लाइकोलिसिस इसको तब कहेंगे जब ग्लूकोज कन्वर्ट हो जाए पाइरुवेट में, ठीक है ना। जब ग्लूकोज कन्वर्ट हो जाए किस में, ग्लूकोज कन्वर्ट हो जाए पाइरुवेट में, किस में, पाइरुवेट में, तो इसको क्या कहेंगे, ग्लाइकोलिसिस कहेंगे, ग्लाइकोलिसिस।
ठीक है ना। फिर अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। देखिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है chemical energy at the cellular level is, is in the form of. कह रहा है chemical energy at the cellular level is in the form of, chemical energy अपने सेलुलर लेवल में किस फॉर्म में होती, किस रूप में होती है, तो आप बताएंगे एटीपी के रूप में होती है, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। जो केमिकल एनर्जी, जो केमिकल से हमें एनर्जी मिलती है, जैसे कार्बोहाइड्रेट्स हो गया, लिपिड्स हो गया, फैट हो गया, प्रोटीन हो गया, तो इनसे जो एनर्जी मिलती है वो किस फॉर्म में होती है, आप बताएंगे एटीपी के फॉर्म में होती है, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट के फॉर्म में होती है। फिर 59 नंबर ऑफ क्वेश्चन पे चलेंगे। कह रहा है the normal fasting blood sugar value is around. Fasting का मतलब हो रहा है जब आप खाली पेट हों और आप अपना ब्लड शुगर चेक करें तो उस कितना होना चाहिए अराउंड में, तो आप बताएंगे जाकर के 80 एम जी पर डेसीलीटर, 80 एम जी या 70 एम जी से बीच में होनी चाहिए। वैसे यहाँ पे क्या है कि आपको सीधा सीधा एक दे दिया गया कि 80 एम जी होनी चाहिए, लेकिन बॉडी थोड़ी ना पढ़ी लिखी है भाई, ह्यूमन बॉडी क्या पढ़ी लिखी है कि बॉडी के लीवर को पता है कि इतना ही हमें सिक्रीट करना, 80 एम जी से ज़्यादा ना हो जाए, अगर 80 एम जी से ज़्यादा हो गया तो ये फास्टिंग के ऊपर चला जाएगा। भाई ह्यूमन बॉडी के ऑर्गन्स थोड़ी ना पढ़े लिखे हैं, हम लोग पढ़े लिखे हैं, तो एक मोटा मोटा आइडिया है कि 80 एम जी पर डेसीलीटर होता है फास्टिंग में। तो ये फास्टिंग में कभी कभी आपका किसी का 85 भी निकल आएगा, किसी का हो सकता है 70 निकल आए, किसी का 75 निकल आए, तो ये मान लिया जाता है, ठीक है ना। तो एक एवरेज मान लिया गया 80 एम जी पर डेसीलीटर। फिर अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। 60 नंबर ऑफ क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है is an anti fungal agent. कह रहा है कौन सा एक एंटी फंगल एजेंट है, तो कई सारे ऑप्शन दिए गए होंगे, उनमें से एक ऑप्शन है जैसे मिकोनाजोल, तो देख करके आप लगा देंगे miconazole is an anti fungal agent. फिर क्या है 61 नंबर ऑफ क्वेश्चन क्या कह रहा है, drugs is likely to be used weekly once. ऐसी ड्रग्स, ऐसी मेडिसिन जिसको हम लोग वीक में एक बार इस्तेमाल करेंगे, सप्ताह में एक बार इस्तेमाल करेंगे, कौन सी है, तो आप क्या बताएंगे मीथोट्रिक्सेट। मीथोट्रिक्सेट जो है ये ड्रग जो है सप्ताह में एक बार इस्तेमाल की जाएगी। फिर अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे, 62 नंबर ऑफ क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है anti hypertensive drugs has dry cough as a side effect. Very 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 important question, very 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 important question कि anti hypertensive drug, anti hypertensive drugs है जिसमें ड्राई कफ करने का साइड इफेक्ट होता है, यानी आपको ड्राई कफ हो जाएगी, सूखी खांसी एक तरीके से आने लगेगी। तो ये कौन सी है एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग, आप बताएंगे ए सी ई इनहिबिटर्स कैटेगरी की होती है इनालाप्रिल, ठीक है ना। एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम्स कैटेगरी की होती है इनालाप्रिल, ये क्या कर देती है, ड्राई कफ कर देती है जाकर के। फिर अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे जाकर के।
अब एसी इनहिबिटर में क्या इनालाप्रिल थोड़ी ना आती है, और जो भी दवाएं हैं एसी इनहिबिटर की, है ना, वो सारी दवाएं क्या करेंगी, ड्राई कफ कर देती हैं जाकर के, ठीक है ना, ड्राई कफ कर देंगी। फिर 63 नंबर ऑफ क्वेश्चन पे चलेंगे, कह रहा है used as an antileptic drug, antileptic या एंटी इपिलेप्टिक, ठीक है ना, एंटी इपिलेप्टिक इसको मान ली, मान लीजिए हम लोग, ये इसी तरीके से आता है एंटीलेप्टिक ड्रग, जो कि एंटी इपिलेप्टिक की बात कर रहा है। Phenobarbitone, phenobarbitone is act as a anti epileptic drug, ठीक है ना। फिर अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे, 64 नंबर ऑफ क्वेश्चन कह रहा है एंटीडोट फॉर हिपैरिन, हिपैरिन के लिए एंटीडोट क्या है, ठीक है ना। हिपैरिन क्या होता है, एंटीकोगुलेंट्स की तरह होता है हिपैरिन, बॉडी में हिपैरिन क्या करता है, एंटीकोगुलेंट्स यानी इनसाइड द बॉडी जो ब्लड होता है उसको जमने नहीं देता है, जाकर ब्लड को डाइल्यूट फॉर्म में, पतले फॉर्म में बनाए रखता है, ठीक है ना। तो प्रोटामीन जो होता है, प्रोटामीन ये हिपैरिन का अगेन एंटीडोट की तरह काम करता है, हिपैरिन के अगेन, अगेन एंटीडोट की तरह काम करता है। अगर मान लीजिए किसी के बॉडी में हिपैरिन ज़्यादा है, सपोज दैट होता क्या है, कभी-कभी हमें हिपैरिन देने की ज़रूरत भी पड़ जाती है। जब ब्लड बॉडी के अंदर सपोज दैट कहीं इंजरी हो गई, अब इंजरी हो गई इनसाइड द बॉडी क्या हुआ कि ब्लड क्लॉट होने लगा। अब ब्लड क्लॉट अगर हो जाएगा तो ये क्लॉट जा करके कहीं वेंस में फंस जाएगा, कहीं आर्टरी में फंस जाएगा, तो क्या है, हार्ट अटैक होने का खतरा बन जाता है। तो क्या होता है, हम लोग उस समय क्या देते हैं, हिपैरिन के इंजेक्शन लगाते हैं। तो हिपैरिन के इंजेक्शन क्या करता है, ये जो क्लॉट्स हैं इनको ख़त्म कर देता है जा करके, बात समझना। अब अगर ज़्यादा अमाउंट में हिपैरिन का इंजेक्शन लगा दिया तो ठीक है, तो हिपैरिन नुकसान करेगा, तो हम लोग उसमें क्या दे देते हैं, प्रोटामीन। क्या दे देंगे, प्रोटामीन दे देंगे जा करके, जो कि हिपैरिन का ये जो एक्स्ट्रा रिस्पॉन्स होगा जा करके उस रिस्पॉन्स को कंट्रोल करने के काम आता है हमारा प्रोटामीन। तो एंटीडोट फॉर हिपैरिन क्या होता है जाकर के, प्रोटामीन। फिर 65 नंबर ऑफ क्वेश्चन पे चल रहे हैं, क्या कह रहा है, Wilson disease is associated with metabolism of, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रेलवे फार्मासिस्ट ने पूछा गया है, Wilson disease is associated with metabolism of, Wilson disease किसके मेटाबॉलिज्म से रिलेटेड है, तो आप बता देना कॉपर, ठीक है ना। तो कॉपर के, कॉपर के जो मेटाबॉलिज्म है उससे रिलेटेड है हमारा विल्सन डिसीज़, या आप सीधे सीधे कह सकते हैं कि विल्सन डिसीज़ जो है ये सीधे सीधे विल्सन डिसीज़ किससे रिलेटेड है, कॉपर से रिलेटेड है, सी यू. तो Wilson disease is related to copper या कॉपर मेटाबॉलिज्म। फिर अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ हमारे इस चैनल exam-para को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों तक शेयर करें। अब आपके लिए एक और देखिए सुविधा कर दी गई है कि ये जो पीडीएफ मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, इसी पीडीएफ को एज इट इज़ जो भी प्रिंटेड है आपको आ, आपको मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल से, ठीक है। आप करने की क्या कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम चैनल का लिंक है, आप उस, अ, टेलीग्राम चैनल के लिंक पे क्लिक करें, ग्रुप को ज्वाइन करें और सीधे ए टू जेड जितनी भी अभी तक पीडीएफ डाली गई हैं या जितने भी नोट्स आपके डालेंगे सारे नोट्स आपको मिल जाएंगे, ठीक है ना। अब इससे आपको सुविधा ये रहेगी कि आपको चीज़ें नोट डाउन करने की ज़रूरत नहीं है, आप सीधे प्रिंट निकालिए और अपना याद कर लीजिए।
अब बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए 66 नंबर ऑफ क्वेश्चन क्या कह रहा है, drugs is likely to be tapered and stopped. Drugs, drug is likely to be tapered and stopped. देखिए कौन सी ड्रग है, प्रेडनिसोलोन। प्रेडनिसोलोन जो है, सीधे सीधे आंसर करिए आप लोग, drug is likely to be tapered and stopped prednisolone. फिर अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे, 67 नंबर ऑफ क्वेश्चन कह रहा है drug used as diuretic. Diuretic की तरह कौन सी ड्रग इस्तेमाल होती है? तो आपको पता है कि कई सारे डायूरेटिक्स हैं, उनमें से कोई एक ऑप्शन में दिया गया होगा। डायूरेटिक्स का मतलब इंक्रीज कर देते हैं formation of urine, formation of urine को बढ़ा देते हैं डायूरेटिक्स। तो ये क्या है, फ्रूसेमाइड। फ्रूसेमाइड जो होता है ये डायूरेटिक्स तो होता ही, साथ ही साथ एंटी हाइपरटेंसिव की तरह भी काम करता है, यानी बीपी को भी ये जो है लो करता है, जाकर के बढ़े हुए बीपी को कम करने का काम करता है हमारा frusemide with the help of, किसके हेल्प से, किडनी की हेल्प से करता है जाकर के, क्योंकि किडनी ही क्या करती है, जो यूरिन का फॉर्मेशन है वो बढ़ जाता है बॉडी में, और जैसे ही यूरिन का फॉर्मेशन बढ़ता है तो यूरिन आउटपुट जैसे आप करते हैं तो बॉडी से आयंस, सोडियम आयंस वगैरह जो है सब एक्सक्रीट आउट हो जाते हैं, जो कि रिस्पॉन्सिबल होते हैं जाकर के ब्लड प्रेशर को बढ़ाने के लिए। फिर 68 नंबर ऑफ क्वेश्चन पे चलना है, क्या कह रहा है, is an anti cancer drug. इनमें से आपको बताना है एंटी कैंसर ड्रग कौन सी है। कैंसर क्या होता है, uncontrolled growth of cell division. Cancer क्या होता है, uncontrolled growth of cell division. अब इसको रोकने के लिए कार्बोप्लेटिन, सिस्प्लेटिन, कार्बोप्लेटिन आपने नाम सुना होगा, सिस्प्लेटिन हो गया, कार्बोप्लेटिन हो गया, तो ये सारी दवाएँ एंटी कैंसरस की तरह काम करती हैं, ठीक है ना। कभी-कभी कैंसर की डेफिनेशन पूछ दी जाती है तो आपको बता दिया है uncontrolled growth of cell division, ये होता है cancer. 69 number of question पे चलना है, कह रहा है deficiency of which vitamin causes pellagra. Pellagra जो है किस विटामिन की वजह से हो जाता है, तो आप बता देना niacin, vitamin B three, vitamin B three niacin की वजह से हो जाता है पेलेग्रा, ठीक है ना। फिर अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे, 70 नंबर ऑफ क्वेश्चन क्या कह रहा है, the structure carrying deoxygenated blood is. कह रहा है उस स्ट्रक्चर का नाम बताओ जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करता है, यानी इम्प्योर ब्लड को कैरी करता है। तो आप बताएँगे वेन्स होता है, लेकिन आपसे कह दिया जाए कि कौन सी वेन ऐसी वेन होती है जो कि ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती है, तो पल्मोनरी वेन। कौन सी वेन? पल्मोनरी वेन एक ऐसी वेन होती है जिसमें ऑक्सीजन वाला ब्लड मिलता है। अब आप कहेंगे जाकर के कि आर्टरी में ऑक्सीजनेटेड ब्लड मिलता है, लेकिन एक क्वेश्चन यहाँ भी बनता है कि कौन सी आर्टरी ऐसी है जिसमें डीऑक्सीजनेटेड ब्लड मिलता है। भाई पल्मोनरी आर्टरी ऐसी होगी जाकर के जिसमें डीऑक्सीजनेटेड ब्लड मिलेगा। वैसे सामान्यतः क्या है कि जो आर्टरी है, artery, artery having pure blood, ठीक, and veins having impure blood. Veins में इम्प्योर ब्लड होता है और आर्टरी में प्योर ब्लड होता है। लेकिन कौन सी वेन ऐसी है जिसमें प्योर ब्लड होगा, तो आप, आपने बता दिया अभी, ठीक है ना, पल्मोनरी आर्टरी। और इधर कौन सी पल्मोनरी वेन। पल्मोनरी वेन ऐसी वेन है जिसमें प्योर ब्लड होगा, लेकिन कौन सी आर्टरी ऐसी आर्टरी है जिसमें प्योर ब्लड ना होकर के इम्प्योर ब्लड आ जाए? तो आप बताएंगे पल्मोनरी आर्टरी एक ऐसी आर्टरी है जिसमें इम्प्योर ब्लड होगा। फिर अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे, 71 नंबर ऑफ क्वेश्चन क्या कह रहा है, inert substance given in the garb of medicine is called. Inert substance given, inert का मतलब होता है ऐसा सब्सटेंस जो कि किसी भी तरीके से कोई रोल नहीं अपना करेगा जा करके। मान लीजिए ये एक केमिकल ए है, ये केमिकल बी है, अब केमिकल बी के साथ ए को मिला दिया गया, अब ये पूरी एक गोली बन गई, ठीक है। अब यही गोली इंसर्ट करा दी गई ह्यूमन बॉडी में, तो जो केमिकल ए है ये अपना कोई रोल नहीं दिखाएगा क्योंकि केवल केमिकल बी का काम है, ठीक है। तो इसको कह देते हैं इनर्ट। जब ये अपने साथ वाले के साथ कोई भी रिएक्शन शो ना करे इसको कह देते हैं इनर्ट। तो कह रहा है कि inert substance given in the garb of medicine, medicine के साथ साथ इनर्ट सब्सटेंस भी दे देते हैं, तो इसको मतलब क्यों देते हैं, किस वजह से देते हैं, प्लेसिबो, प्लेसिबो इफेक्ट के लिए। देखिए दोस्तों, एक होता है प्लेसिबो इफेक्ट। प्लेसिबो इफेक्ट का मतलब क्या होता है जाकर के कि बिफोर सर्जरी, बिफोर सर्जरी होता क्या है, हम लोग एक बार ट्रायल कर लेते हैं और उस ट्रायल में ये होता है जाकर के कि हम लोग पेशेंट को ऐसी मेडिसिन दे देते हैं जिससे पेशेंट जो है पैनिक ना हो, परेशान ना हो, तो उसको क्या कह देते हैं, प्लेसिबो इफेक्ट कह देते हैं जाकर के। कौन सा इफेक्ट होता है, प्लेसिबो। इसमें हम लोग क्या होता है जाकर के कुछ ऐसी मेडिसिन दे देते हैं जाकर के जो, जो पेशेंट के ब्रेन को काम यानी मस्तिष्क को ठंडा रखता है, शांत करता है, और क्या होता है जाकर के जो सर्जरी होती है उसको प्लीजेंट बना देता है, मतलब उसको दर्द की जगह उसको मतलब उस समय अच्छा लगेगा सर्जरी कराते समय, तो उसको कोई भी पैनिक नहीं होगा, कुछ भी नहीं होगा। इसको कहते हैं प्लेसिबो इफेक्ट, ठीक है ना। 72 नंबर ऑफ क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है anti diabetic drug, anti diabetic drug recently in the news for its probable relation to bladder cancer. Anti diabetic drug जो डायबिटीज़ को कम करती है वो वाली ड्रग है, कह रहा है इसकी रिसेंटली हाल ही में अभी न्यूज़ आई है, ये 2013 का क्वेश्चन पेपर है, कह रहा है हाल ही में न्यूज़ आई है कि ये इसका रिलेशन है ब्लैडर कैंसर से, तो कौन सी है एंटी डायबिटिक ड्रग, आप बताएंगे पायोग्लिटाजोन। पायोग्लिटाजोन एक ऐसी एंटी डायबिटिक ड्रग है जिसका जो रिलेशन है वो ब्लैडर के कैंसर से है, ठीक है ना, ये कॉज कर सकती है, ऐसा कुछ इन लोगों ने बताया है क्वेश्चन में। फिर कह रहा है median lethal dose, median effective dose of a drug is called. कह रहा है किसी भी ड्रग की जो मीडियन, मीडियन लीथल डोज या मीडियन इफेक्टिव डोज जो होती है किसी भी ड्रग की, उसको क्या कहते हैं। किसी भी ड्रग की जो मीडियन लीथल डोज है या मीडियन इफेक्टिव डोज है इसको क्या कहा जाता है, तो आप बताएंगे जाकर के थेराप्यूटिक्स इंडेक्स कहा जाता है। क्या कहा जाता है, थेराप्यूटिक्स इंडेक्स। तो सही बात है, ठीक है ना। तो drug safety is measured by therapeutics index, एक ये क्वेश्चन बनता है थेराप्यूटिक्स इंडेक्स का, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि ड्रग की जो सेफ्टी है वो कहाँ से मेजर होती है, वो थेराप्यूटिक्स इंडेक्स से मेजर होती है। तो वही यहाँ पे घुमा फिरा के पूछ लिया जाएगा कि मीडियन लीथल डोज या median effective dose of a drug is called Therapeutics index. 74 number of question पे चलेंगे, क्या कह रहा है, कह रहा है when a drug binds to a silent receptor, कह रहा है जब कोई ड्रग जो होती है ये बाइंड हो जाए जा करके, जुड़ जाए जा करके किसी साइलेंट रिसेप्टर के साथ, तो क्या होता है, नो फार्माकोलॉजिकल रिस्पॉन्स अकर्स, कोई भी फार्माकोलॉजिकल रिस्पॉन्स नहीं आएगा। सपोज दैट हमने पैरासीटामॉल खाई कि फीवर उतर जाए, अब ये पैरासीटामॉल जा करके बाइंड हो गई ऐसे रिसेप्टर के साथ जो साइलेंट रिसेप्टर है, साइलेंट का मतलब शांत रिसेप्टर है, ये रिसेप्टर के पास अगर बाइंड होती भी है तो पैरासीटामॉल अपना कोई रिस्पॉन्स नहीं दिखाएगी, ठीक है ना। तो इसको क्या कह देते हैं, साइलेंट रिसेप्टर। साइलेंट रिसेप्टर से अगर कोई ड्रग बाइंड होगी तो वो कोई भी अपना फार्माकोलॉजिकल रिस्पॉन्स नहीं शो करेगी इनसाइड द बॉडी. फिर fifty seventy seventy five number of question देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है विटामिन वाटर सोल्यूबल, कह रहा है वाटर सोल्यूबल विटामिन का आपको एग्जांपल देना है, वाटर सोल्यूबल विटामिन कौन सा है। तो देखिए दो तरीके के विटामिन होते हैं, एक होता है फैट सोल्यूबल, एक होता है वाटर सोल्यूबल। फैट सोल्यूबल में आ जाएंगे ए डी ई के, ठीक, और यहाँ आ जाएगा बी, बी कॉम्प्लेक्स और सी, तो विटामिन सी और विटामिन बी कॉम्प्लेक्स आ जाएंगे वाटर सोल्यूबल में, और फैट सोल्यूबल में आ जाएंगे जाकर के ए डी ई के, तो ये आ जाएगा विटामिन सी। तो विटामिन सी आ जाएगा हमारा किसमें, वाटर सोल्यूबल में। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ हमारे इस चैनल exam-para को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों तक शेयर करें। हम आपके लिए इसी तरीके से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का कलेक्शन है वो लाते रहेंगे। और करना आपको ये है कि वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और अपने दोस्त तक शेयर करना है। और आपको इसकी पीडीएफ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चैनल का लिंक दिया गया है, टेलीग्राम चैनल है, उस पर जाइए, ज्वाइन कर लीजिए। और सारी, आ, जितनी भी यहाँ पे पीडीएफ आपको पढ़ाई जा रही हैं, जितनी भी क्लासेस हैं, इन सब की आपको पीडीएफ मिल जाएगी एज इट इज़, बिल्कुल वैसे की वैसी। Thanks for watching the video, thank you so much.